नमस्कार दोस्तों, आज की स्टोरी है tota jo bolta nahi tha, रिटर्न बाय ruskin bond. चलिए इसे सुनिएगा। तुम बेकार हो, न बोल सकते हो, न गा सकते हो, न नाच सकते हो। ruby aunty इन शब्दों से बेचारे तोते को तना मारती रहती थी और वह अपने सजावटी पिंजरे में से उसको उदास नज़रों से देखता रहता था, जो दादी के उत्तर भारत में स्थित बंगले के बरामदे में एक कोने में लटका था। उन पुराने दिनों में लगभग सभी के घरों में, चाहे वो भारतीय हो या यूरोपियन, एक हाथ पालतू तोता या लव बर्ड्स का जोड़ा होता ही था। कभी-कभी ये पक्षी बहुत कुछ बोलना सीख लेते थे, बल्कि कहना चाहिए नकल उतारना सीख जाते थे और पूरे मंत्र या श्लोक बोलने लगते और बच्चों को डांटने या समझाने के लिए प्रयोग होने वाले शब्द भी, जैसे पढ़ लो बेटा, या मेरे जैसे लड़कों के लिए लालची मत बनो, लालची मत बनो, ऐसे वाक्यांश तो खैर हमारे तोते ने भी एक समय के बाद सीख लिए थे। लेकिन हमारे घर के एक सदस्य को लगातार दोहराते रहने के बाद, जिसने उसे बोलना सिखाने का ज़िम्मा अपने सर ले रखा था, लेकिन हमारा तोता बात करने की को तैयार नहीं था। उसे ruby aunty ने एक बहेलिए से ख़रीदा था, जो हमारे आसपास के सभी घरों में पिंजरे में बंद तरह तरह के पक्षी बेचने के लिए घूम रहा था, जिनमें रंग बिरंगे बजरीगर, छोटी छोटी चुलबुली मुनिया से लेकर साधारण गौरैया भी थी, जिसे उसने रंग पोत कर किसी विदेशी नस्ल का नाम दे दिया था। दादाजी और दादी दोनों ही पिंजरे में कैद पक्षी पालने के पक्ष में नहीं थे, लेकिन ruby aunty ने धमकी दी कि अगर उन्हें वह तोता पालने की इजाज़त नहीं मिली तो वे गुस्सा हो जाएंगी, और ruby aunty का गुस्सा झेलना बहुत मुश्किल काम था। बहरहाल उन्हें उस तोते को रखने की और उससे बात कराना सिखाने की ज़िद पकड़ ली, लेकिन तोते ने उन्हें देखकर ही नापसंद कर दिया था और उनकी हर कोशिश को, चिकनी चुपड़ी बातों को वह नज़रअंदाज कर देता था। किश किश वह उसे पुचकार के कहती और अपना गाल पिंजरे की जाली से सटा देती, लेकिन तोता पीछे हट जाता और ruby aunty द्वारा चूमे जाने के ख्याल से उसकी आंखें गुस्से से छोटी हो जाती। और एक बार तो उसने अचानक सामने की ओर झपट कर ruby aunty का चश्मा उनकी नाक पर से नीचे गिरा दिया। उस दिन के बाद से ruby aunty ने उसे प्यार से बात करना छोड़ दिया और उससे शत्रुता का व्यवहार करने लगी। वे उसे देखकर तरह तरह के चेहरे बनाती और उसे सुनाती रहती, न बोल सकता है, न गा सकता है, न नाच सकता है। इसके अलावा भी वो उसे बुरी बुरी बातें कहती रहती।
अब उस तोते को खिलाने पिलाने की ज़िम्मेदारी मुझ पर, एक दस साल के बालक पर आ गई। और वो मेरे साथ से हरी मेरे हाथ से हरी मिर्चियाँ और पके टमाटर खाकर खुश होता था। इन व्यंजनों के अलावा उसे आम की फाँकें भी मिलती थी, क्योंकि उस समय आम का मौसम था। मुझे भी उसके खिला, उसको खिलाते समय एक दो आम खाने को मिल जाया करते थे। एक दिन दोपहर के समय जब सब घर के अंदर झपकी ले रहे थे तो मैंने तोते को खाना खिलाया और फिर जानबूझकर पिंजरे का दरवाज़ा खुला छोड़ दिया। कुछ ही पलों में tota पिंजरे से निकलकर आम के बगीचे की आज़ाद हवा में उड़ रहा था। उसी समय दादाजी बरामदे में आए और बोले, मैं देख रहा हूँ कि तुम्हारी आंटी का tota उड़ रहा है। दरवाज़ा काफ़ी ढीला था, मैंने कंधे उचकाकर कहा। खैर, मुझे नहीं लगता हम उसे दोबारा देख पाएँगे। ruby आंटी पहले तो दुखी हुई, फिर दूसरा पक्षी लाने की धमकी देने लगी। हमने उन्हें गोल्डफिश लाकर देने का वादा करके उन्हें टाल दिया। लेकिन गोल्डफिश बात नहीं करती, उन्होंने विरोध किया। वह तो तुम्हारा tota भी नहीं करता था, दादाजी ने कहा, चलो हम तुम्हारे लिए एक ग्रामोफोन ला देंगे, तुम दिन भर क्लारक क्लर्क को सुनती रहना। लोग कहते हैं उसकी आवाज़ चुलबुल की तरह मीठी है। मैंने सोचा था हम तोते को फिर कभी नहीं देखेंगे, लेकिन शायद उसे हरी मिर्चियों का की याद आ रही थी, क्योंकि कुछ ही दिनों बाद मैंने उसे बरामदे की रेलिंग पर बैठे देखा। वह अपनी गर्दन एक ओर झुकाए मेरी ओर आशा भरी निगाहों से देख रहा था। मैंने निस्वार्थ भाव से अपने आम में से आधा उसे दे दिया। जब tota अपने आम का आनंद ले रहा था, तभी ruby आंटी अपने कमरे से बाहर आई और आश्चर्यचकित होकर सबसे कहने लगी, देखो मेरा tota वापस आ गया, इसे मेरी याद आ रही होगी। एक कर्कश आवाज़ के साथ tota उनकी पहुंच के बाहर उड़ गया और नज़दीक ही लगी गुलाब की झाड़ी पर बैठकर उनको गुस्से से घूरते हुए उनके परिचित लहजों में चीखने लगा, तुम बेकार हो, ना बोल सकती हो, ना गा सकती हो, ना नाच सकती हो। ruby आंटी का चेहरा लाल हो गया और वे पैर पटकते हुए अंदर चली गई। लेकिन यह उस किस्से का अंत नहीं था। वह tota अक्सर हमारे बगीचे और बरामदे में आने लगा और जब भी वह ruby आंटी को देखता, बोलने लगता, तुम बेकार हो, ना बोल सकती हो, ना गा सकती हो, ना नाच सकती हो। आखिरकार तोते ने बात करना सीख ही लिया।